अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपके साथ प्रॉमिस किया था कि मैं एक ceramic coating के ऊपर एक फुल डिटेल वीडियो बनाऊंगा, तो गुफरान साहब हमारे साथ हैं Sparco Car Care में हम अपनी proton saga के ऊपर ceramic coating करवा रहे हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे all you need to know about ceramic coating, इसमें क्या फ़ायदा होता है ceramic coating का, किस तरह के फ्रॉड होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल किस चीज़ से आपको ceramic coating प्रोटेक्ट करती है, किस चीज़ से नहीं प्रोटेक्ट करती है। तो स्टे ट्यून्ड और इसको वीडियो को एंड तक देखिएगा, इसमें काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी आपके लिए। तो सबसे पहला मेरा सवाल ये होगा कि ceramic coating है क्या?
Ceramic coating बेसिकली आपका एक S I O two based एक फार्मूला होता है, केमिकल होता है, जो कि आपकी गाड़ी की बॉडी के ऊपर लगाया जाता है, जो कि प्रॉपरली एक सिलिकॉन की एक थिन सी लेयर आपकी गाड़ी के ऊपर कुछ माइक्रॉन्स की लेयर होती है। वो डिपेंड करता है आप कोटिंग यूज़ कौन सी कर रहे हैं। थ्री माइक्रॉन्स होती है, सेवन होती है, टेन होती है, मतलब डिफरेंट हर एक स्ट्रेंथ होती है इसकी, डिफरेंट माइक्रॉन्स की लेयर होती है आपकी। ये ceramic coating होती है जो कि आपकी गाड़ी को लाइट स्क्रैचेस से, स्विल्स से बचाता है। इसके अलावा आपकी गाड़ी में एक शाइन, एक ग्लेज़ आ जाता है, आपको वॉश कम करवाने की ज़रूरत पड़ती है, आपकी गाड़ी डस्ट कम पकड़ती है। इसके अलावा hydrophobic इफ़ेक्ट आ जाता है, रस्ट नहीं लगता आपकी गाड़ी को, आपका पेंट प्रोटेक्ट रहता है। बेसिकली एक तरह का ये आपके जैसे फ़ोन के ऊपर आप कह लें इसको आसान अल्फाज में जो आप प्रोटेक्टर लगाते हैं, ये आपकी गाड़ी का प्रोटेक्टर है।
बड़े आपने टेक्निकल इसमें टर्म्स यूज़ किए हैं, तो मैं इसको सबको हर चीज़ को ब्रेक डाउन करूँगा आहिस्ता आहिस्ता। बट आपने बताया कि डिफरेंट किस्म की स्ट्रेंथ उसकी थिकनेसेस होती हैं माइक्रॉन्स में, आपने कुछ बताया, तो ये is it related to ये जो one year, two year, three year ceramic coating होती है, ये क्या चीज़ होती है?
एग्जैक्टली, ऑब्वियसली ऐसा ही है। One year, two year and three years, ये इसके टाइम पीरियड होता है बेसिकली। इसमें क्या होता है कि आपकी जो ट्वेल्व मंथ्स की कोटिंग्स होती है, जिसकी ड्यूरेबिलिटी ट्वेल्व मंथ्स होती है, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली अपनी स्ट्रेंथ खो देती है, आपको फील भी नहीं होता वो कब ख़त्म होती है, और शाइन उसकी आहिस्ता आहिस्ता लाइफ उसकी कम होती रहती है। इसी तरह दो साल की वाली की शाइन ऑब्वियसली थोड़ी सी ज़्यादा होती है और ड्यूरेबल होती है, और जो फॉर थ्री इयर्स होती है वो ऑब्वियसली उनकी सबसे एक अच्छी स्ट्रेंथ वगैरह होती है, और शाइन और ग्लेज उसका काफ़ी अच्छा था, प्रोटेक्शन लेवल उसका सबसे टॉप ऑफ the line होता है।
इसकी केयर कोई ख़ास करनी पड़ती है या आपने एक दफ़ा करा लिया तो बस सही है, उसके ऊपर आप जो मर्ज़ी?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पे सबसे बड़ा हमारे पास प्रॉब्लम यही आता है कि लोगों को लगता है भाई हमने कोटिंग करवा ली तो हम टोटली सिक्योर हो गए, अब तो हमारी गाड़ी को कोई बस कुछ भी हो जाए तो हमारी गाड़ी सिक्योर है। ऐसा नहीं होता बिल्कुल भी। ceramic coating को बेसिकली मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है और इसकी प्रॉपरली आपको केयर करनी पड़ती है, और उसके बाद ये अपना जो भी इसकी स्ट्रेंथ वगैरह है वो ड्यूरेबिलिटी इसकी डिपेंड करती है आपकी केयर पे। उसमें क्या होता है कि जैसे आपकी गाड़ी को आपने सर्फ से वॉश नहीं करना, सर्फ में बेसिकली आपको पता है एक ग्रेन्स होते हैं, ग्रेन्स क्या करते हैं आपकी कोटिंग के ऊपर स्क्रैचेस ले आते हैं और उसको डैमेज कर देते हैं।
आपको प्रॉपरली शैम्पू यूज़ करना है। आपने मंथ में हार्डली सिक्स टू सेवन टाइम्स आपको गाड़ी वॉश करने की ज़रूरत है, that's it. इससे ज़्यादा आप वॉश ना करें। नॉर्मली भी अगर आपकी कोई गाड़ी आपने परचेज़ की है तो उसमें यही होता है कि यार हमारे यहाँ पे डेली गाड़ी को वॉश करते हैं। डेली गाड़ी वॉश करने से क्या होता है कि आपका कलर और जो पेंट होता है गाड़ी का वो आहिस्ता आहिस्ता फेड हो जाता है।
जो मैंने समझा कि यानी हर किसी बंदे से आपने सफाई नहीं करवानी उसके और तो मगर आपने ये भी बताया कि इस तरह ceramic coating आपको स्क्रैचेस वगैरह से प्रोटेक्ट करता है, मगर अगर सर्फ आ रहा है तो वो उससे आपको प्रोटेक्ट क्यों नहीं कर रहा, उससे डैमेज क्यों हो रहा है वो?
एग्जैक्टली। सर्फ बेसिकली आपको पता है उसमें ग्रेन्स होते हैं, मैंने जैसा कि कहा है। अब ग्रेन्स क्या होते हैं कि आपकी जो मिट्टी होती है, रेत होती है, उसमें भी ग्रेन्स होते हैं। ceramic coating के ऊपर अगर आप सर्फ लगाते हैं तो वो ऑलरेडी एक केमिकल है, तो उनका टोटली एक ऑपोजिट रिएक्शन होता है और जिसकी वजह से वो कोटिंग काफ़ी हद तक डैमेज हो जाती है। और वो आप जब पता है आपको आपने सर्फ लगाया और नॉर्मली हमारे कार वॉश पे क्या होता है कि कपड़ा गंदा वही टायरों पे मार रहे हैं, वही आपकी बॉडी में मार रहे हैं, वो आप रगड़ रहे हैं उसके ऊपर, तो ग्रेन्स जब वो एक तरह के मैश हो रहे होते हैं तो वो ऑलरेडी आपकी गाड़ी का सत्यानाश कर ही देते हैं किसी ना किसी तरह।
तो इन जो आप ceramic coating करते हैं इसकी कोई Warranty होती है? और
इसकी ऑब्वियसली Warranty होती है। Warranty में क्या होता है कि इसकी एक साल की हम लोग हम लोग फ्री मेंटेनेंस देते हैं। उसमें क्या होता है कि कस्टमर को तीन महीने बाद हमारे पास आना होता है और हम उसको एक तरह की कोटिंग को बूस्टर्स हमारे पास कुछ आते हैं, उसकी मेंटेनेंस स्प्रे आते हैं, हम उसको मेंटेन रखते हैं कोटिंग को, जिसकी ड्यूरेबिलिटी और शाइन मेंटेन रहती है, जिसकी वजह से।
जब 3 ईयर कोटिंग है उसका मतलब 3 ईयर Warranty है, Warranty एक साल की है?
नहीं, Warranty हम लोग थ्री इयर्स की ही देते हैं। वो आपके जो कोटिंग होती है वो डिपेंड करता है फॉर 1 Year है, टू है या थ्री है, उसके अकॉर्डिंगली उसको ट्रीट किया जाता है।
अच्छा, मैं एक रेगुलर कस्टमर, रेगुलर कंज्यूमर जो होता है आम, उसके पर्सपेक्टिव से बात करता हूँ। ये एक बहुत ही इनविजिबल सी चीज़ है, आप कुछ यूँ डाला और यूँ लगा दिया।
ओके, एग्जैक्टली ऐसा ही है।
अब एक थोड़ा गाइड कर दें कि कंज्यूमर्स के साथ अगर कोई इस तरह चीटिंग हो सकती है, उनको कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहिए कि उनके साथ कोई फ्रॉड ना हो, कोई इस तरह की गाइडेंस दे दें।
बेसिकली मैं आपको बिल्कुल इसके बारे में बता देता हूँ, हमारे मुल्क में ये चीज़ बहुत कॉमन है। ये आपने एक बहुत वैलिड क्वेश्चन किया है। यहाँ पे क्या होता है कि अक्सर लोग कहते हैं कि भाई दस हज़ार रुपये की ceramic coating हमने करवाई थी, तो हम तो काफ़ी मतलब हैरान होते हैं कि यार दस हज़ार रुपये की कौन सी ceramic coating लोग करवा रहे हैं।
पता ही नहीं चला।
ceramic coating के लिए आपको प्रॉपरली एक एनवायरनमेंट चाहिए होता है, आपको हीट लैम्प्स चाहिए होते हैं, आपको डस्ट प्रूफ एरिया चाहिए होता है जहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स ना हो। जैसे कि अब हमारा आपने स्टूडियो देखा है कि टोटली एक आइसोलेटेड है, एक मतलब ट्रैफिक वगैरह से काफ़ी दूर है और एक कवर्ड है। तो उसका रीज़न ही यहाँ पे बनाने का ये था कि यार हमें डस्ट वगैरह से टोटली एक साइड पे होके हमने एक अपना आउटलेट बनाया ताकि हम ईजी होके यहाँ पे काम करें। अब यहाँ पे हमारे मुल्क में क्या हो रहा है कि लोग घरों पे आके ceramic coating कर रहे हैं, ओपन एनवायरनमेंट है, आपको पता है यहाँ पे ऑलरेडी कितनी डस्ट है हमारे मुल्क में, एयर पोल्यूशन कितनी ज़्यादा है।
जी
ceramic coating का बेसिकली जो केमिकल है वो SiO2 होता है, सिलिकॉन बेस्ड उसका केमिकल होता है। तो वो जो भी डस्ट आती है उसको अपने साथ चिपका लेता है और उसके बाद वो जब ड्राई हो जाता है सरफेस तो वो तो आपकी जो डस्ट पार्टिकल्स वगैरह उसके ऊपर चिपके रह जाते हैं, उसका कुछ भी नहीं होता। और यहाँ पे हमारे मुल्क में नॉर्मली क्या हो रहा है कि स्प्रे सीलेंट्स लोग लगा देते हैं जो कि लोगों को बताते हैं कि भाई हमने कोटिंग कर दी है, उसके ऊपर लिखा होता है सेरामिक वैक्स, यानी कि उसकी वैक्स ऑब्वियसली एक वैक्स होती है। ceramic coating की चंद एक प्रॉपर्टीज़ उसमें होती हैं लेकिन उसकी ड्यूरेबिलिटी इतनी नहीं होती, दो वॉश या एक वॉश की उसकी ड्यूरेबिलिटी होती है। और वो उसको यहाँ पे ceramic coating है कि भाई लोगों को लगा के दे देते हैं और लोग कहते हैं यार हमने दस हज़ार की ceramic coating करवाई है। मैं यही कहता हूँ कि यार आप मेरे पास ना आएँ लेकिन कहीं भी जाएँ तो आप किसी ऐसे मतलब प्रॉपरली एक डिटेलर के पास जाएँ जो एक ऑलरेडी सर्टिफाइड हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आप का जो डिटेलर है वो प्रोडक्ट कौन सी यूज़ कर रहा है, प्रोडक्ट आप अपने सामने देखें कि यार वो लगा क्या रहा है। और अगर इन केस आप यहाँ पे मौजूद नहीं हैं तो उससे मतलब वीडियोस वगैरह मंगवाएं, क्योंकि नॉर्मली एक लेंथी काम है, लोग अपनी गाड़ी छोड़ के चले जाते हैं। जैसे कि अभी हमारे पीछे एक ये सुजुकी ऑल्टो खड़ी है तो लोग छोड़ के चले जाते हैं, वो ट्रस्ट बेस पे, मतलब अगला बंदा तो ट्रस्ट कर रहा है लेकिन यहाँ पे अगर दूसरा बंदा कोई भी चीज़ उल्टी वुल्टी लगा दे तो उसका ट्रस्ट ऑब्वियसली एक ब्रेक हो जाता है। तो ये एक इसका सबसे बड़ा हमारे मुल्क में एक प्रॉब्लम आता है और लोगों में एक ही मसला है।
आ, दो सवाल यहाँ से आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, एक ceramic coating को कितना टाइम लगता है गाड़ी को करने में?
ये डिपेंड करता है कि पेंट की कंडीशन पे। जैसे कि आपकी proton saga है, ये बहुत अच्छा, मैंने आपको पहले भी बताया, इसका पेंट बहुत अच्छा है। Orange Peel, इसमें Orange Peel के बारे में भी आपको चलें बात हुई है तो बता देता हूँ। Orange Peel बेसिकली आपकी इम्परफेक्शंस होती हैं जो पेंट बना करते वक्त आती हैं, उसके टेक्सचर में आती हैं। आपको एक वेवी सी लुक आ रही होती है, आपको एक ब्लर सी फील आ रही होती है। तो आपकी गाड़ी में Orange Peel बहुत एक डिसेंट लेवल की है, मतलब कि जितना मैंने एक्सपेक्ट कभी नहीं किया था उस तरह की है।
इस हम्म,
इस गाड़ी के लिहाज से बहुत बेहतर है, क्योंकि हमने एम जीज़, आप हमें एम जी स्पेशलिस्ट कह सकते हैं, हमने सिंगल मंथ में कोई फोर्टी सिक्सटी एम जीज़ कर चुके हैं, तो उसमें हमें बहुत सारे प्रॉब्लम हुआ। Orange Peel उसकी बहुत बुरी रही है और जो ये proton saga है इसकी बहुत अच्छी Orange Peel है बाय the way. तो Orange Peel के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि हमें बेस बनानी होती है, पहले वॉश होता है, प्रीमियम वॉश के बाद आपकी स्केलिंग होती है, जो साइड पे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो निकालने पड़ते हैं ताकि कोटिंग करते हुए वो पार्टिकल्स अंदर ना रह जाएँ। इसके बाद इसका पेंट करेक्शन होती है। पेंट करेक्शन के बाद दोबारा पेंट करेक्शन बेसिकली क्या होती है कि गाड़ी के ऊपर जो लाइट स्क्रैचेस स्विल्स पड़े होते हैं हमें वो ख़त्म करना पड़ता है, यानी कि प्रॉपरली बेस बनती है, कोटिंग आपकी उस बेस को लॉक कर देती है एक तरह की। बेस बना के हम लोग क्या करते हैं कि दोबारा से इसको वॉश करते हैं, क्योंकि जो हमने पेंट करेक्शन के वक्त कंपाउंड्स वगैरह यूज़ की होती हैं उसकी डस्ट होती है वो भी हम ख़त्म करते हैं। Then गाड़ी हमारे पास अंदर स्टूडियो में आती है, हम लॉक कर देते हैं स्टूडियो को, फैंस वगैरह ऑफ हो जाते हैं। और इसके अलावा क्या होता है कि इसके ऊपर फिर हम प्रेप लगाते हैं। प्रेप बेसिकली ये होता है कि अल्कोहलिक एक वो होता है, लिक्विड होता है। वो क्या करता है कि गाड़ी के ऊपर पहले जितनी भी वैक्स हुई होती हैं या ऑयली सरफेस होता है उसको क्लियर कर देता है। उससे क्या होता है कि आपकी जो कोटिंग है वो प्रॉपरली सरफेस के ऊपर विदाउट एनी अदर लेयर बैठ जाती है, कोई ऑयली सरफेस नहीं होता, प्रॉपरली उसके ऊपर ड्राई हो जाती है। क्योंकि ऑयली सरफेस हो, नॉर्मली हमारे मुल्क में सबसे बड़ा मसला एक ये भी है कि यहाँ पे लोग कोटिंग क्या करते हैं, कंपाउंड की और कोटिंग ऊपर लगा दी, that's it. यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऐसा होता है। तो वो क्या करती है, फिर लोग आके कहते हैं यार कोटिंग तो हुई नहीं है, कोटिंग क्यों नहीं हुई, क्योंकि आपकी जो प्रॉपर बेस है वही नहीं बनी, कोटिंग ऊपर ठहरी नहीं है, कोटिंग तो आपकी निकल गई, मतलब ख़राब हो गई, उसकी स्ट्रेंथ वो बॉडी के साथ इतनी ज़्यादा बाउंडिंग उसकी अच्छी नहीं हुई होती। तो ये हमारे यहाँ पे होता है।
ठीक, आपने वो बताया कि वो अल्कोहल का आप कराते हैं, फिर कोटिंग करते हैं, उसके बाद?
उसके बाद इसको प्रॉपरली हीट दी जाती है। एक टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर के मुताबिक इसको हीट दी जाती है। हमारे पास रॉड्स होते हैं जो तकरीबन 40 डिग्री सेंटीग्रेड के लिहाज से वो उसको हीट देते हैं। तो वो हमें मतलब हर एक पैनल पे हमें तकरीबन 3 से 5 मिनट के बीच में हमें उसको हीट देते हैं ताकि सर्विस प्रॉपरली ड्राई हो जाए।
अब हो गया, उसके बाद अगले दिन भी आप बुलाते हैं?
अगले दिन हम नहीं बुलाते, उसको हम बनाते हैं 2 दिन बाद।
दो दिन बाद, और उसमें आपने कुछ केयर करनी होती है।
2 दिन बाद उसमें ये होता है कि हम कुछ स्प्रे सीलेंट्स है जो सीलेंट हम कोटिंग के बाद लगाते हैं, यहाँ पे लोग वही सीलेंट पहले लगा के कहते हैं भाई आपकी कोटिंग हो गई, तो हम वो कोटिंग के बाद आप मेंटेनेंस का एक तरह का दे देते हैं ताकि आपकी गाड़ी रेडी टू गो हो जाए। आप इसके बाद वॉश करें, हम चेक कर लेते हैं गाड़ी में कोई फ्लॉज तो हमारी तरफ से नहीं रह गया, कोई प्रॉब्लम तो हमारी तरफ से नहीं रह गया, तो वो सब चेक करने के बाद हम स्प्रे सीलेंट लगा के आपको गाड़ी डिलीवर कर देते हैं।
जब आपने जैसे अभी ये कोटिंग हो के जब मैं घर लेके जाऊंगा तो I am not allowed to wash it, I am not allowed to do.
Yes, आपने इसको कवर नहीं करना, आपने इसको वॉश नहीं करना, आपने इसको ऐसी जगह पे नहीं रखना जहाँ पे लिक्विड ज़्यादा है, यानी कि बारिश कोई हो रही है या कहीं से पानी गिर रहा है, आपने टोटली इसको सिक्योर करना है।
अगेन मैं कंज्यूमर एडवाइस पे आता हूँ। आपने बोला कि आप देखें कि बंदा जो ceramic coating कर रहा है वो क्या लगा रहा है, उससे can you guide कि कौन सी ceramic coating ब्रांड्स हैं जो मशहूर नाम हैं, अच्छी क्वालिटी के हैं और इसमें क्या क्वालिटीज़ डिफरेंट आती हैं, ए ग्रेड बी ग्रेड, तो उस तरह से थोड़ा सा मुझे गाइड कर दें।
मैं बिल्कुल ऐसे बता देता हूँ आपको। बेसिकली इसमें कोई ग्रेड्स नहीं आते, इसमें डिफरेंट ब्रांड्स हैं। इसमें ग्रेड्स की जगह पे आपकी जो परसेंटेज होती है SiO2 की वो आती है, यानी कि हम जो कोटिंग यूज़ कर रहे हैं उसमें फॉर 1 ईयर जो है वो आपकी 70% उसमें SiO2 होता है, फॉर 2 ईयर उसमें 80% होता है, एंड फॉर 3 ईयर्स उसमें 90% होता है या 92% होता है। आई मैं इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, मैं आपको कंफर्म करके बता दूँगा, बट 90 प्लस होता है उसमें। तो ब्रांड्स का ये होता है कि ब्रांड्स बेसिकली कुछ लोग होते हैं ब्रांड कॉन्शियस कुछ ज़्यादा ही होते हैं, तो वो उनका एक माइंड बना होता है कि यार अगर मैंने ये ब्रांड लगाना है तो मैंने वही ब्रांड लगाना है, तो उसमें इस तरह की चीज़ें होती हैं। और इसके अलावा जो कोटिंग्स आपकी हैं अच्छे ब्रांड्स की वो वाकई अच्छी है। जैसे कि मैं आपको चंद एक ब्रांड्स उनके नाम बता देता हूँ, क्योंकि वो हमारे कंपटीटर हैं, लेकिन I don't care कि यार जो भी है बेसिकली एंड यूज़र जो भी कंज्यूमर है वो इस जगह पे जाए जहाँ पे यार क्वालिटी वर्क हो रहा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि यार मैं कारप्रो का सर्टिफाइड हूँ तो आप मेरे पास ही हैं, आप वहाँ जाएँ जहाँ पे आपको मतलब आप सेटिस्फाई हैं या फिर आपका जो प्रोडक्ट है वो एक अच्छा प्रोडक्ट यूज़ करें। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, हम यूज़ कर रहे हैं कारप्रो की, कारप्रो के बारे में सिंपली आप यूट्यूब या गूगल कर सकते हैं, आपको आइडिया हो जाएगा वो कितना बड़ा एक इंटरनेशनल लेवल का ब्रांड है। इसके बाद आपका आ जाता है जियोन आ जाता है, जी टेक्निक आ जाता है, सेरामिक प्रो आ जाता है, आईजीएल आ जाता है, बहुत सारे डिफरेंट ब्रांड्स हैं जो आप सिंपली गूगल या यूट्यूब कर सकते हैं। तो आ, मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि यार आप जहाँ से भी कोटिंग करवा रहे हैं तो आपको सिर्फ इस चीज़ का ख्याल होना चाहिए कि जो आपका इंस्टॉलर है, जो आपका एप्लीकेटर है, कोटिंग अप्लाई कर रहा है, वो एक सर्टिफाइड हो, और सेकेंडली ये कि वो जो प्रोडक्ट यूज़ कर रहा है वो टोटली जेन्युइन हो। आप प्रोडक्ट को बाकायदा आप ये आपका राइट बनता है कंज्यूमर का, वो देखे यार कोटिंग अप्लाई कौन सी हो रही है, क्या वो कोटिंग ओरिजिनल भी है या नहीं है, या वो आपको दिखा के कोई और लगा रहा है। तो इन चीज़ों का ये एंड यूज़र को ही ख्याल रखना चाहिए।
अच्छा, इसमें कोई वैसे जब हो जाए कोटिंग, क्योंकि again it's an invisible thing, तो एक एंड कंज्यूमर कोई यानी आँख से क्या चीज़ें, कोई ऐसी चीज़ें हैं जिसे देख के अंदाज़ा लगा सके कि कोटिंग हो गई है या किस किस्म की हुई है, something to check, quality control check करने के लिए।
Basically end user ओके, इसमें यही होता है कि एक आप किसी आ, उसके पास जा रहे हैं डिटेलर के पास, तो आ, हम तो अपनी आफ्टर सर्विसेज इसीलिए फ्री देते हैं ताकि एक एंड यूज़र हमारे साथ इन टच रहे, ताकि उसको पता हो कि यार इस बंदे ने कोई अच्छी चीज़ अप्लाई की और वो वापस आपको बुला रहा है। ऑब्वियसली जिस बंदे ने कोई भी गलत चीज़ करनी है वो पैसे लेके उसके बाद उससे जान छुड़वाएगा कि यार ठीक है इसके बाद ये दोबारा आए ना, तो हमारा ऐसा नहीं होता। सेकेंडली ये है कि जो एंड यूज़र है उसको ऑब्वियसली एक डिफरेंस फील बाकायदा एक हो जाता है कि यार जो गाड़ी वो पहले लेके आया था उसमें और जो मेंटेन मेंटेनेंस में उसको काफ़ी फ़र्क फील होता है। यानी कि जहाँ पे गाड़ी वो पहले हफ्ते में दस बार वॉश करवा रहा था या पाँच बार वॉश करवा रहा था, वो रेशो कम होकर तीन या दो बार पे आ जाता है। इसके अलावा hydrophobic इफ़ेक्ट आ जाता है आपकी गाड़ी पे, डस्ट कम रिपेल डस्ट रिपेलेंट हो जाती है आपकी गाड़ी।
hydrophobic थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं?
hydrophobic बेसिकली ये होता है कि आपकी गाड़ी के ऊपर पानी रुकता नहीं है और एक ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं, यानी कि कोटिंग की एक लेयर आपके ऊपर जो गाड़ी के ऊपर है वो एक स्मूथ सा सरफेस बना देती है, यानी कि पानी गिरा और वो सीधा आपका मतलब इजीली वाइप वाइप इजीली हो जाता है और आपकी गाड़ी पे रुकता नहीं है पानी। तो ये hydrophobic इफ़ेक्ट होता है इसका।
ये पर्सनली वैसे मैंने अपनी यारिस में आपने किया है कोटिंग और ये वाकई में इट्स वेरी वेरी अपेरेंट और बहुत इसमें यानी गाड़ी की वॉश करने का एक तो कम यूज़ होता है यानी, और एक वैसे गाड़ी प्यारी लगती है एकदम ऐसा है।
आपकी गाड़ी डस्ट कम पकड़ रही होगी, आपने ये चीज़ें फील की होंगी।
It's true, it's true.
ये इजीली वाइप हो जाता है ना, ये देखें अब मैं यहाँ पे डालता हूँ ये वाइप हो गया, अब मैं वहाँ पे डालता हूँ उसको टाइम लग रहा है, इतनी देर में मैं दोबारा यहाँ पे डालता हूँ ये दूसरी बार भी वाइप हो जाएगा, मैं फिर से डालता हूँ यहाँ पे दोबारा वाइप हो जाएगा, मैं फिर से डालता हूँ यहाँ पे दोबारा वाइप हो जाएगा, जबकि वो अभी तक रह रहा है।
पाकिस्तान की इन्वायरमेंट में ceramic coating आपको किस किस चीज़ में प्रोटेक्ट करती है? जैसे बाइक ने आके आपको साथ में लग गई थोड़ी सी, या आपकी कोई कभी कभी बहुत सारे वाक़े हुए हैं, लोग जो है चाबी से आपके पेंट को स्क्रैच व्रैच कर देते हैं। क्या ceramic coating इस चीज़ से प्रोटेक्ट कर सकती है आपको?
ये बहुत अच्छा आपने एक मतलब क्वेश्चन पूछा मुझसे। इसमें यह होता है कि लोगों के माइंड में एक मिथ है कि यार कोटिंग करवा ली तो हमारी गाड़ी टोटली सिक्योर होगी, अब बाइक लग जाए या कुछ भी हमारी गाड़ी सिक्योर है, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी जो ceramic coating है वो बेसिकली आपको लाइट स्क्रैचेस से और स्विल से बचाती है। मैंने स्टार्ट में ही आपको बताया था जो लाइट स्क्रैचेस और स्विल्स होते हैं।
हम्म। लाइट स्क्रैचेस क्या होते हैं?
लाइट स्क्रैचेस ये होते हैं कि जैसे आपके हाथ में चाबी है, कीज़ हैं, आप जाते हैं आपका हाथ लग गया या कुछ भी हो गया, एक हल्का सा स्क्रैच पड़ गया, या जो आपका पेंट की लेयर है वो इस हद तक डैमेज होगी जो ऊपर कोटिंग की लेयर है जस्ट वो डैमेज हो, बहुत लाइट से स्क्रैचेस हों, स्विल्स हों, वो प्रोटेक्ट हो जाते हैं। लेकिन अगर इतना गहरा स्क्रैच है कि यार अगर कोई चाबी ज़ोर से मार के जाता है आपकी कोटिंग वो प्रोटेक्ट नहीं करती। अगर कोई बाइक वाला ज़ोर से मार के जाता है आपकी जो कोटिंग है वो उसको प्रोटेक्ट नहीं करती। तो इस चीज़ का बहुत ख्याल रखें कि जो भी कोटिंग करवा रहा है, ये बिल्कुल ही गलत बात है कि भाई आपकी गाड़ी टोटली स्क्रैचलेस हो गई है, स्क्रैच प्रूफ हो गई, ऐसा कुछ भी नहीं है।
इसमें एक पर्सनली मेरे साथ इंसिडेंट हुआ था, मेरी यारिस पीछे से थोड़ी सी पार्किंग करते हुए एक पोल से टकरा गई थी। उसकी मैं वीडियो भी ऊपर अभी लगा देता हूँ यहाँ पर दिखाने के लिए। तो उसमें उसके बारे में थोड़ा सा बताएं। वो मैं खुद एक मेरे लिए एक बड़ा टेस्ट था टू सी कि क्या ceramic coating कवर करती है क्या नहीं करती, तो उसके बारे में थोड़ा।
एग्जैक्टली, उसमें यही हुआ था कि आपकी गाड़ी के ऊपर वो जो आपने बताया था कि गेट था या I don't know कहाँ पे आपकी गाड़ी पोल से साइन बोर्ड था, उससे आपकी गाड़ी लगी थी।
पोल था वो, साइन बोर्ड था, हाँ।
तो उसमें यही था कि जो कोटिंग थी उसने काफ़ी हद तक आपकी गाड़ी को प्रोटेक्ट किया। ऑल दो वो कोटिंग डैमेज हो गई थी और लाइट से आपका पेंट भी डैमेज हुआ था, लेकिन बहुत सारा आपका जो ऊपर एक्स्ट्रा चीज़ें थी उससे आपको बचा लिया था जो ज़्यादा डैमेज हो सकता था।
इवेंचुअली मैंने बल्कि इंश्योरेंस को कॉल भी कर दिया था। I was मैं सोच रहा था कि शायद इसको पेंट पेंट कराऊँ, रीपेंट वही, बट अगेन आपकी तरफ मैं आया और रिस्टोर हो गया था और वो मेरा एक ख़र्चा भी बच गया और ख्वारी भी बच गई।
उसको हमने रिस्टोर कर दिया था। यार ये डीप स्क्रैच है और जब डीप स्क्रैच लगता है आपका पेंट हो जाता है और उसका कोई सोल्यूशन नहीं है, तो बाकी जो था वो सारा हो गया आपका।
बेहतरीन
विजिबल भी नहीं है, अब आपको नज़र भी नहीं आएगा।
बेहतरीन। एक और सवाल बहुत कॉमन है, वो ये है कि PPF versus ceramic coating और बोथ, लाइक यानी पीपीएफ क्या चीज़ है और ceramic coating, इनमें फ़र्क क्या है और क्या आप दोनों यूज़ कर सकते हैं?
Ceramic coating आपको वही बात है, लाइट स्क्रैचेस से बचाती है, ग्लॉस देती है और एक आपको hydrophobic इफ़ेक्ट दे देगी, आपकी गाड़ी में ग्लॉस आ जाएगा और आपकी गाड़ी की मेंटेनेंस ईजी हो जाएगी, यानी कि वॉश वगैरह डस्ट वगैरह कम पकड़ेगी। जबकि असल जो पीपीएफ जो होती है, पेंट प्रोटेक्शन फिल्म, वो आपकी एक्चुअली प्रोटेक्शन होती है गाड़ी की। यानी कि मैंने अपनी गाड़ी के बॉनट पे करवाई है और उसमें ये होता है कि आपकी गाड़ी के ऊपर अगर कोई चाबी भी मार के जाता है तो आपकी गाड़ी सिक्योर है। Basically PPF is a thing जो आपको प्रोटेक्शन के लिए करवानी चाहिए।
पीपीएफ में कितनी डिफरेंसेस आते हैं, उसमें कुछ लोग कहते हैं इसमें कोई पीलापन आ जाता है, उसकी थोड़ी मिथ्स हैं, PPF की क्या क्वालिटीज़ होती हैं उसके बारे में थोड़ा सा बता दें।
बेसिकली PPF की तीन क्वालिटीज़ होती है। यहाँ पे ये होता है कि लोगों को बेवकूफ़ भी बना देते हैं लोग इस बात की, भाई हमारी PPF बहुत थिक है, वो PPF नहीं होती, वो आपकी PVC होती है। पी PVC basically ये होता है जो आपकी बिल्डिंग्स के ऊपर पेपर रखता है, वो गाड़ियों पे लगा देते हैं और ये सोच के लगा देते हैं कि यार आ, भाई ये तो प्रोटेक्ट कर देगी। भाई वो प्रोटेक्ट तो कर देती है, लेकिन वो वक्त के साथ साथ फेड हो जाता है, उसका कलर येलोइश सा ही कलर आ जाता है। मतलब आपका कलर जहाँ उसने प्रोटेक्ट करना है वहाँ पे वो उसका बर्बाद उसको कर देती है, टोटली वेस्ट कर देती है, डैमेज कर देती है। जबकि PPF जो होती है इसमें तीन क्वालिटीज़ आती हैं, जो मैंने आपको PVC बताई, इसके बाद आती है TPU, इसके बाद आती है TPH। TPU और TPH में डिफरेंस ये आता है कि एक सेल्फ हीलिंग होती है और एक सेल्फ हीलिंग नहीं होती। अब सेल्फ हीलिंग क्या होती है मैं आपकी इस बारे में भी मैं आपको बता दूँ। सेल्फ हीलिंग बेसिकली ये होती है कि आपकी गाड़ी के ऊपर कुछ लाइट स्क्रैचेस पड़ गए तो आपने अपनी गाड़ी जस्ट धूप में खड़ी करनी है और वो ऑटोमेटिकली हील अप हो जाएंगे, जो स्वेल्स होते हैं वो हील अप हो जाते हैं, लाइट्स जो होते हैं। और अगर तो वो कुछ ज़्यादा ही है तो आपको सिंपली उसको हीट देनी पड़ती है, या तो फिर आप ये करें कि गर्म पानी लेके आप उसके ऊपर डालें तो वो रिस्टोर हो जाता है।
या हीट गन
हाँ, that's it.
इसमें भी वो पीरियड ऑफ टाइम होता है, पाँच साल दस साल,
Exactly फाइव फाइव इयर्स की होती है, एट इयर्स की होती है, कुछ लोग टेन इयर्स के भी क्लेम करते हैं, लेकिन जो हमारा पर्सनली एक्सपीरियंस रहा है वो फाइव टू एट इयर्स का रहा है, जो कि हमारा एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा है।
जिसमें ये है ना कि आप अगर PPF लगाते हैं उसके ऊपर ceramic coating कर सकते हैं, मगर ceramic coating के ऊपर आप PPF नहीं,
PPF नहीं कर सकते क्योंकि जो आपकी PPF है उसके नीचे भी आपको एक बेस बनानी पड़ती है। बेसिकली जो भी आप अपनी गाड़ी पे अप्लाई करें उसमें आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपकी गाड़ी के पेंट में और उस चीज़ में कोई चीज़ बीच में कुछ भी ना आए, यानी कि टोटली एक ऐसा बाउंडिंग बने कि वो टोटली उसको कैच कर जाए। तो अगर तो हम सिरेमिक करते हैं तो सिरेमिक के ऊपर आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आता है कि वो उसमें जो एक कैच करने की एबिलिटीज़ है वो ख़त्म कर देती है।
hydrophobic हो जाती है।
हाँ, hydrophobic हो जाती है और बाकी जो फीचर्स उसके, तो उसमें ये होता है कि PPF हम पहले करते हैं और PPF के ऊपर हम ceramic coating ग्लो करके देते हैं, जो कि उसके ग्लॉस को और बाकी सारी चीज़ों को थोड़ा सा इन्हेंस कर देती है।
अच्छा, एक जगह मैंने ये भी पढ़ा था कि PPF is best कि अगर आप बिल्कुल ब्रांड न्यू गाड़ी पे कराएं, और जैसे कि किसी के पास पुरानी गाड़ी है उस पर कोई यानी is it worth it, do you think, honest opinion में is it?
ऑब्वियसली ये तो डिपेंड करता है कि पेंट की कंडीशन क्या है। अगर तो इनकेस पेंट उसका बहुत अच्छी कंडीशन में, यानी कि कुछ एंटीक गाड़ियाँ होती हैं विंटेज वगैरह, तो उसमें ये होता है कि लोगों ने बड़े ध्यान से रखी होती हैं, उनको डर ये होता है कि इस पर स्क्रैचेस ना पड़ जाएँ, इसका कलर फेड ना हो, तो वो PPF करवा सकते हैं।
वरना जो रेगुलर एक दफ़ा यूज़ होगी फिर उसके बाद PPF की।
उसके बाद नहीं होती है।
अच्छा, PPF और ceramic coating में ज़रा प्राइस रेंजेस का मुझे बता देंगे किस ब्रैकेट में हम बात कर रहे हैं।
इसमें एक ह्यूज डिफरेंस आ जाता है, यानी कि ceramic coating आपकी एक अच्छी ceramic coating बिलो फिफ्टी थाउजेंड आपकी हो जाती है, और जो एक एवरेज आप PPF कह लें वो मतलब वन फिफ्टी थाउजेंड के से स्टार्ट होती है। तो आप यहाँ से आप आइडिया लगा लें कि एक ह्यूज डिफरेंस है उसमें, यानी कि डबल ट्रिपल प्राइस है उसकी PPF की। लेकिन ऑल आपको मैंने बताया कि यार जो आपकी PPF है वो वर्थ it है, जितने आप पैसे पे कर रहे हैं, जितनी आपकी गाड़ी है, आप टोटली एक मेंटली तौर पे टोटली रिलैक्स होते हैं। मेंटेनेंस PPF की इतनी आ, मतलब मुश्किल नहीं होती, ceramic coating की मेंटेनेंस भी मुश्किल है और वो आपको इतनी इस PPF के लेवल की प्रोटेक्शन कभी भी नहीं देती।
फ्रॉम अ कंज्यूमर पर्सपेक्टिव जब एक बंदा नई गाड़ी लेता है तो उसको लगता है कि हर चीज़ उसमें परफेक्ट होगी, पेंट बिल्कुल ब्रांड न्यू होगा, मगर मैंने आपको देखा है कि आप नई नई गाड़ियों को भी पेंट करेक्ट कर रहे होते हैं, तो इसका कोई मसला है क्या? आपको इश्यूज़ नज़र आते हैं जो गाड़ियाँ नई डिलीवर हो रही हैं उनमें भी आप पेंट करेक्शन कर रहे होते हैं, मसला क्या है?
बिल्कुल ऐसा ही है, अक्सर गाड़ियाँ जो हैं उनमें ये होता है कि पेंट करते वक्त इम्परफेक्शंस आ ही जाती हैं कुछ ना कुछ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि Orange Peel होती है, उसका बहुत प्रॉब्लम होता है। इसके अलावा प्रॉपर्ली बेस बनानी पड़ती है। इसके अलावा जो आपकी गाड़ियाँ आ रही होती हैं, मोस्टली जो आपके इम्पोर्टेड वेरिएंट्स होते हैं गाड़ियों के, जैसे कि बहुत सारी आजकल मार्केट में चल रही हैं, MG हैं, इसके अलावा CBU units, बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, तो वो कराची से आपकी पोर्ट पे खड़ी हुई है।
सी बी you units जो हैं
इसके अलावा जो सी सॉल्ट होता है वो उसके ऊपर एसिडिक रेन होती है वो उसके ऊपर पड़ी होती है। अच्छा, मैं आपको बताना इस बारे में भूल गया, जो आपकी कोटिंग है वो आपको एसिडिक रेन से भी बचाती है, यानी कि हाँ एग्जैक्टली, तो इन चीज़ों से आपकी गाड़ी टोटली सिक्योर रहती है।
जी, और बर्ड पूप जो है।
अच्छा, और तो हम वापस आ जाते हैं उसी बात पे। तो उसमें क्या होता है कि आपकी गाड़ी जो रास्ते में ट्रैवल करके इस्लामाबाद आ रही है, आप इस्लामाबाद में हैं तो कराची से आ रही है, रास्ते में डस्ट उस पर पड़ रही है, बारिशें उस पर हो रही हैं, तो उसका सरफेस टोटली बर्बाद हो चुका होता है, तो उसको पेंट करेक्शन की सख्त ज़रूरत होती है। और इसके अलावा अगर वो ना भी हो तो लोकल मैन्युफैक्चरिंग गाड़ियाँ जो हैं उनका भी इतना बुरा हाल होता है कि मैं आपको चलें एक वाक़या है, ब्रांड का नाम मैं नहीं लेता, ऐसे तो बहुत सारी गाड़ियाँ हमारे पास आई हैं, लेकिन चलें मैं आपको एक गाड़ी के बारे में बता देता हूँ। एक बहुत ही मशहूर गाड़ी है आजकल काफ़ी ट्रेंड में, तो वो हमारे पास आई।
हम्म
आ, उसमें क्या था कि वो गाड़ी आपका कहीं ट्रक रास्ते में कहीं उल्टा था, तो उन्होंने क्या किया, उस गाड़ी को रिपेयर किया और रिपेयर करके हमारे पास भिजवा दिया As brand new.
as brand new.
मुझे नहीं पता था कि वो किसी डीलरशिप की गाड़ी है, क्योंकि वो हमारे पास एंड यूज़र बन के आए। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा यार इसकी ना एक्सीडेंट हो गया था तो हमने इसको रीपेंट करवा लिया, तो आप इसकी बेस वगैरह सब कुछ बना दें। हमने कहा ठीक है, क्योंकि हमारा काम है रिस्टोरेशन वगैरह, कोई डीप स्क्रैचेस पड़ जाए हम उसको भी फिल कर देते हैं, इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें। खैर वो हमने गाड़ी का जब हमने बेस वर्क तैयार किया तो उसमें हमने Orange Peel को हमने पहले उसको परफेक्ट किया, इसके अलावा बेस बनाई, उसके अलावा कोटिंग की ताकि सरफेस टोटली एक जैसा हो जाए। तो then मुझे पता चला कि वो किसी कस्टमर को गाड़ी डिलीवर होने जा रही थी, तो उस as a brand new car, और उन्होंने उस कस्टमर से कोटिंग के पैसे भी चार्ज कर लिए थे।
As a brand new car.
बहुत बार ऐसा हुआ है। और ये तो आपकी वो गाड़ी थी जो आपकी आजकल 80 टू 90 मिलियन के बीच में आ रही है, लेकिन हमने ऐसी गाड़ियाँ भी की हैं जो 120 मिलियन तक पहुँची हुई हैं आजकल, सॉरी 12 मिलियन तक पहुँची पहुँची हुई हैं, तो उनको भी हमने किया।
twelve million.
तो बहुत आजकल बिल्ड क्वालिटी गाड़ियों की बहुत बुरी है, तो इसीलिए हमारे पास आती है, हम पेंट करेक्शन वगैरह और ओवरऑल उसको ट्रीट करते हैं।
चलिए पॉजिटिव उसमें देखते हैं, सबसे अच्छी पेंट क्वालिटी पाकिस्तान में इस वक्त कौन सी गाड़ियों में आपको लगी? क्योंकि आप ऑल्टो से लेके टॉप ऑफ the line गाड़ियाँ, लग्जरी गाड़ियाँ भी आप कर रहे होते हैं, आपको कौन सी पेंट सबसे अच्छा लगा अभी तक?
अगर तो मैं टू बी ऑनेस्ट अगर मैं बताऊं तो बहुत सारी गाड़ियाँ अच्छी हैं जिसके आप पेंट क्वालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन अगर आप देखा जाए तो आ, सबसे पहले आपकी जो proton saga है, मुझे इसकी पेंट क्वालिटी इंतहा की अच्छी लगी, बहुत अच्छी इसकी पेंट क्वालिटी है। सेकेंडली ये कि इसके अलावा अगर हम जाते हैं तो किया स्पोर्टेज की पेंट क्वालिटी इन्होंने अच्छी दी है। आ, जो एलेंट्रा है हुंडई की, उसकी सॉरी सोनाटा जो है, सोनाटा की पेंट क्वालिटी बहुत अच्छी उन्होंने दी है। तो और जापानीज़ गाड़ियाँ हैं वो तो ऑब्वियसली एक हमारे लिए ऐसा होता है कि हमें उस पर काम करने का भी मज़ा आता है। तो ये पाकिस्तानी एग्जैक्टली, इसके अलावा जो ये आपकी पासो आती है मोडा शेप और ये बाकी पुरानी भी इवन उन्होंने पेंट क्वालिटी बहुत अच्छी दी हुई है।
जो जापानीज़ जेडीएम गाड़ियाँ आप कह रहे हैं। हम्म
तो ऐसा ही है। बाकी आपकी जो महंगी गाड़ियाँ भी हैं उनकी पेंट क्वालिटी बहुत हल्की बनाई है। इवन के कुछ अभी गाड़ियाँ रिसेंटली इसी मंथ में लॉन्च हुई हैं, हमने वो भी कोटिंग की है। तो वही बात है, मैं उस कंपनी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन इंतहा की उन्होंने बिल्ड क्वालिटी और पेंट क्वालिटी बहुत बुरी दी है। तो जो आपकी गाड़ी है ये प्रोटॉन का मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यार इस बजट में कोई इतना अच्छा पेंट क्वालिटी देगा, लेकिन बहुत अच्छी इन्होंने पेंट क्वालिटी दी है।
Thank you very much Ghufran भाई, आपने बहुत अच्छा गाइड किया हमें। अगर आपकी तरफ कोई आना चाहता है टू इन इस्लामाबाद अपनी ceramic coating या पीपीएफ करवाने, तो आपको किस तरह रीच आउट कर सकता है?
आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे देख सकते हैं, आपको शो हो जाएगा, वो आप डिस्क्रिप्शन में डाल दीजिएगा।
चलिए मैं डाल देता हूँ।
और Sparco Car Care के नाम से हमारा आई एट में इस्लामाबाद में आउटलेट है, तो आप यहाँ पे भी आ सकते हैं। इंस्टा और फेसबुक पे भी आप सर्च कर सकते हैं।
गुफरान भाई के साथ मेरा अब काफ़ी यानी चार पाँच महीने से इंटरेक्शन है मेरा, और उन्होंने मेरी टोयोटा यारिस पे भी ceramic coating कराई थी और मेरा उनके साथ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है पर्सनली, और मैं अपनी दूसरी गाड़ी का भी कराने आ गया हूँ। और वही अगेन आपने कहा था मेंटेनेंस वाला सारा फॉलो अप करता रहा हूँ, और मैं अपनी गाड़ी यारिस की सारी जो सफाई वगैरह अपनी कार वॉश सारी इधर से कराता हूँ ताकि I keep my warranty as well, और अब मेरी जो ceramic coating है उसकी भी कॉल वो जो है मेंटेनेंस होती रहे। तो मेरा इनके साथ बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। दूसरा ये कि गुफरान भाई मुझे इसलिए ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि बड़े यंग एंटरप्रेन्योर भी हैं, तो एक तरह से मुझे अच्छा लगता है इनको सपोर्ट करना। इसके अलावा आप भी आएँ यहाँ पे गुफरान भाई के साथ इंटरेक्शन करें, आपको ख़ुद बड़ा मज़ा आएगा इनके साथ बात करके। He is very knowledgeable, और इनके आप देखिएगा प्रोडक्ट्स भी यहाँ पे लगे हुए हैं सारे रैक पे, तो ही इज़ वेरी ऑनेस्ट और उस तरह से he delivers on what he promises. Again ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, it's just I am very glad कि उन्होंने हमारे साथ सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की है। ऑनेस्टली आप कहीं पे भी जाएं, it's your up to you, but make sure कि आप एक ऑथेंटिक और सर्टिफाइड बंदे से ceramic coating करवा रहे हैं, क्योंकि ceramic coating काफ़ी बदनाम भी हो गई है मैंने जो देखा है, और मेरे ख्याल से इट्स मोस्टली because उन बहुत ज़्यादा इसमें फ्रॉड भी होता है लोगों के साथ, तो वो फिर सारी ceramic coating ही बदनाम हो जाती है। सोलर में भी मैंने ये पॉइंट क्लैरिफाई किया था।
वही मैंने आपको बताया था कि जैसे कोई स्प्रे सीलेंट्स वगैरह कर देते हैं और वो कहते हैं भाई आपकी कोटिंग हो गई, वक्ती तौर पे तो बंदे को बहुत अट्रैक्ट करती है, लेकिन बाद में उसको पता चलता है यार उसके साथ हुआ क्या है।
हाँ, तो ज़रूर आप आइएगा, Sparco Car Care है, आई एट मरकज़ में है इनका, आई एट मरकज़ तो नहीं है, आई एट मरकज़ में भी है और आई एट वन में भी है।
मैं भी है।
और आइएगा ज़रूर, और maybe you might even have an interaction with me. मैं भी बहुत आता रहता हूँ यहाँ पे अपनी गाड़ी धुलवाने के लिए। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। It was beneficial for you as well. और I will see you in the next video.